नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं? बच्चों, बताईए तो ये किसका चित्र है? बिल्कुल सही पैचाना आपने, ये विवेका नंजी का चित्र है. बच्चों, आप जानते हैं स्वामी विवेका नंजी कौन थे? नहीं मालो, स्वामी विवेका नंजी भारत के आध्यात्मिक गुरु थे. आपको पता है? एक बार अमेरिका में संसार के सभी धर्मों के संदर्व में एक बहुत बड़ी सभा हुई. इस सभा में स्वामी विवेका नंजी हमारे भारत देश की सनातन धर्म के विशय में जो भ पढ़ेंगे. बच्चों, आपको पता है? साहसी क्या होता है? नहीं पता? बच्चों, साहसी सब्द एक विशेशन सब्द है, जिसका अर्थ होता है निडर होने का गुण. आज हम जो पार पढ़ेंगे, उसमें बालक नरेंद्र को साहस की सीख कैसे मिली? इस कहानी के माध् पानी है, उन दिनों बनारस में गंगा के घाट पर बहुत अधिक बंदर हो गए थे, वे इतने निडर थे कि लोगों के हाथ से समान छीन लेते थे, खाने का समान तो वे छोड़ते ही नहीं थे, देखिए चित्र में. एक दिन की बात है, नरेंद्र नाम का एक लड़का नरेंद्र ने अपनी चाल बढ़ा दी, बंदर भी तेज ब्रलने लगा, बंदर को करीब आते देख नरेंद्र तेज भागने लगा, इस सारे द्रिसी को एक सज्जन देख रहे थे, उन्होंने नरेंद्र को भागने से रोका, कहा भागते क्यों हो, नरेंद्र बोला क्या कर वह खड़ा हो गया उसके खड़े होते ही बंदर भी खड़ा हो गया नरेंद्र ने अपना जोला उठाया और मारने दवड़ा नरेंद्र को अपनी और आता देखकर बंदर भाग गया यह देखिए बच्चों चित्र में बंदर भाग रहा है और नरेंद्र बैग उठाकर दव सिद्ध हुआ ये देखिए आप ये चित्र उनका बच्चों कैसा लगा पाठ अब हम आगे अभ्यासकारी करेंगे देखिए क्या लिखा है नीचे लिखे प्रश्णों के उत्तर बताओ पहला प्रश्ण है इस पाठ में किस नदी का नाम आया है बताओ तो बिल्कुल सही इस गंगा नदी का नाम आया है दूसरा प्रश्ण देखिए गंगा नदी के किनारे कौन सा सहर बसा है बिल्कुल सही गंगा नदी के किनारे बनारस सहर बसा है तीसरा प्रश्ण बनारस सहर का दूसरा नाम क्या है बनारस सहर का दूसरा नाम वारानसी और काशी है बच्चों अ नरेंद्र किस से डर कर भाग रहा था बिल्कुल सही नरेंद्र बंदर से डर कर भाग रहा था अब भ्यासकारी का दूसरा प्रशनी देखिए नीजे दिये गए अधूरे सब्दों को रढ और रढ लिक कर पूरा करना है ठीक है देखिए क्या लिखा है च फिर जगा खाली है फिर लिखा है . क्या आएगा बीच में ? रायगा ? किडायगा ? बिलकुल सही इसमें आएगा रहा और यह सवते हो जाएगा चढ़ेना अगला देखिए बच्चों क्या लिखा है ? तो जगहच्णक खाली ना बीच में क्या आएगा ? रायगा ? किड़ा आएगा? बिल्कुल सही, । र आएगा, और यह सब्ध हो जाएगा दव्ध न, अगला देखिए, प जगा खाली फिर लिखा है न, क्या आएगा बिच में? र किड़ा, इढला, और यह हो जाएगा पड़न, बिल्कुल सही, अगला देखिए, ल, जगा खाली, न, जाएगा बीच में, ड, किड़ा, बिल्कुल सही, आ जाएगा ड, और ये सब्द हो जाएगा लड़ना, एकदम सही, देखिए बच्चों, अगला अभ्यासकार तीसरे नमबर का है, सब्दों की अंताक्षरी बनाईए, आपको पता अंत अंताक्षरी क्या होता है, एक सब्द बोलते हैं, उसके अंतिम सब्द से नया सब्द बनता है, इसको बोलते हैं, अंताक्षरी, आपको पता है न, चले देखते हैं, ये ट्रेन के टिब्ब है, बहुत सारा, इसमें पहले में क्या लिखा है, दिन, दिन का अंतिम सब्द क्य क्या होगा ना अन्ना से एक सब्द बनाना है क्या होगा नगर बिल्कुल सही उसके बाद नगर का अंतियम सब्द क्या है रा से एक सब्द बनाई है क्या सब्द बनेंगा बताइए तो रसी एकदम सही देखिए रसी का अंतियम सब्द क्या होगा सी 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 से एक सब्द बनाई ह सीता, एकदम सही, फिर सीता का अंतियम सब्द क्या है, ता, ता से एक सब्द बनाई है, ताबीज, ताबीज का अंतियम सब्द क्या है, ज, ज से एक सब्द बनाई है, जल, एकदम सही, जल का अंतियम सब्द क्या है, ल, और ल से एक सब्द बनाई है, क्या होगा, लड़का, इसको कहते हैं अन्ताक्ष्वी सब्द, आपका ट्रेन का डब्बा पूरा भर गया सब्दों से. बच्चों, अब मैं आपको दे रही हूँ ग्रीकार, आप इसको अपनी कापी में लिख कर लाएंगे. पहला प्रश्ण है, अगर कुट्टा तुम्हारे पीछे दवडे, तो तुम क्या करोगे? सोचना और उसको कापी में लिख कर लाएंगे. दूसरा प्रश्ण है, स्वामी विवेका नन्द भारत के महान पूरुस थे थे ना? अपने प्रदेश के किसी एक महापूरुस का नाम लिख कर उनका चित्र अपनी कापी में चिपकाओगे. ठीक है? अच्छा बच्चों, आज के लिए इतना ही धन्यवाद.